जिले में भीषण गर्मी का प्रकोप देखा जा रहा है। ऐसे में आगजनी की घटना में बेतहाशा वृद्धि हो रही है। मामला बिहार शरीफ के लहेरी थाना क्षेत्र का है, जहां मनीष कुमार नामक एक व्यक्ति की बाइक अचानक बंद हो गई। बाइक को जैसे ही स्टार्ट किया गया, इसी बीच बाइक में आग लग गई और देखते ही देखते आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। इस बात की सूचना तुरंत दमकल विभाग को दी गई, जिसके बाद आग पर काबू तो पा लिया गया, लेकिन इस घटना में बाइक जलकर पूरी तरह खाक हो गया। राज्य सरकार द्वारा शिक्षण संस्थानों को बंद कराए जाने का प्राइवेट शिक्षण संस्थान लगातार विरोध कर रहा है। जमुई में झाझा प्रखंड के निजी विद्यालय एकता संघ ने मशाल जलाकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान गुस्साए शिक्षकों ने कहा कि ये देश के भविष्य का सवाल है, हम सब इस पर चुप नहीं बैठ सकते।
कहना यह है कि पिछले वर्ष भी लॉकडाउन लगा था, ये कोरोना महामारी पिछले साल से चल रहा है, लेकिन पिछले साल कंप्लीट लॉकडाउन लगा था, सभी चीज़ें बंद की गई थी और हम लोग साथ साथ मिल करके समाज के सभी तरह के लोग साथ साथ मिल करके कोरोना की लड़ाई, कोरोना के अगेंस्ट में लड़ाई हम लोगों ने लड़ा था मिलजुल करके। इस बार भेदभावपूर्ण नीति अपनाई गई है, सभी चीज़ खुले हुए हैं, केवल स्कूल को बंद रखा गया है। अभी देखिए बंगाल में इलेक्शन हो रहा है, और भी जगह इलेक्शन हो रहा है, वहाँ लाखों की भीड़ जमा हो रही है, वहाँ कोरोना के।
पलामू जिले के मेदिनीनगर रांची मुख्य मार्ग पोखराहा के पास ट्रक और स्विफ्ट डिजायर के बीच आमने सामने टक्कर हो गई, जिसमें तीन लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि दो अन्य लोग बुरी तरह घायल हो गए। मरने वालों में एक महिला और एक पुलिस का जवान शामिल है। तो वहीं सड़क हादसे के बाद लगभग तीन घंटे तक आवागमन बाधित रहा। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों शव को कब्जे में लेकर घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया, जहां फिलहाल उनकी हालत नाजुक बनी हुई है। शेखपुरा सदर थाना क्षेत्र के तरक्षा मोहल्ला निवासी बालेश्वर मिस्त्री पर पत्नी का हाथ काटने का आरोप लगा है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि पति ने आक्रोश में आकर पहले पत्नी को बुरी तरह पीटा, फिर उसका हाथ काट दिया। यही नहीं, घटना को अंजाम देकर वो मौके से फरार भी हो गया। तो वहीं घटना के बाद स्थानीय लोगों की मदद से घायल महिला को शेखपुरा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां बेहतर इलाज के लिए उसे पावापुरी रेफर किया गया। फिलहाल पुलिस मामला दर्ज कर फरार आरोपी की तलाश में जुटी है। बिहार सरकार यूं तो स्वास्थ्य विभाग को लेकर बड़े बड़े दावे करती है, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है, इसकी बानगी सहरसा के एक पीएचसी में देखने को मिली, जहां मरीज को ले जाने वाला एम्बुलेंस खुद बीमार हो गया। ये तस्वीर सौर बाजार प्रखंड क्षेत्र की है, जहां पीएचसी का एम्बुलेंस एक गंभीर मरीज को छोड़कर लौट रहा था, तभी बीच रास्ते में एम्बुलेंस खराब हो गया। ऐसे में सवाल उठता है कि जिस एम्बुलेंस के भरोसे कई गंभीर मरीजों को सही वक्त पर इलाज के लिए ले जाया जाता है, अगर बीच रास्ते में ही गाड़ी बंद हो जाए तो फिर क्या होगा।